Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। आज है अपरा एकादशी और अपरा एकादशी की आप सभी को मेरे पूरे परिवार की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। तो पूजा हस्बैंड ने तो कर ली है मंदिर की पूजा, पर गोपाल जी को भी स्नान कराना है और गोपाल जी को स्नान मैं कराऊंगी अभी योगा करने के बाद। तो योगा कर लिया है मैंने और सूरज देवता जी ने भी दर्शन दे दिए हैं और अब मैं जाऊंगी नीचे गोपाल जी को स्नान कराने के लिए। तो ये स्नान कराने वाला जो गोपाल जी का पात्र है, इस पे मैं पहले स्वास्तिक बना लूँगी, ओम श्री परमात्मने नमः मंत्र जाप करते हुए। तो यहाँ स्वास्तिक मैंने बना लिया है और गोपाल जी से अब मैं प्रार्थना करूँगी, आओ गोपाल जी स्नान कर लो। तो गोपाल जी को आज मैं सिंपल जल से ही स्नान करा रही हूँ। ये ताज़ा जल ले लिया था, इसमें मैंने डाल लिया है गंगा जल और थोड़े से फूल की पत्तियाँ डाल ली है मैंने और गोपाल जी को अब स्नान करा रही हूँ मैं ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हुए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो गोपाल जी का हो गया है स्नान और अब इनका कर दिया जाए चंदन श्रृंगार। तो चंदन का जो श्रृंगार है वो मैं टूथपिक से करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने गोपाल जी के तिलक लगा दिया और अब बना दिया जाए तुलसी पत्र और थोड़ा सा आँखों का भी श्रृंगार कर दिया जाए, क्योंकि हमारे गोपाल जी श्रृंगार के बहुत शौकीन हैं, इनको श्रृंगार करवाना बहुत अच्छा लगता है अपना। तो ये मैंने गोपी चंदन लिया और गोपी चंदन में केसरी चंदन मिक्स करके और गोपाल जी का श्रृंगार मैंने कर दिया है। तो गोपाल जी को मैंने कोई ड्रेस नहीं पहनाई है, बस वही जो खुद अपने हाथों से सिली हुई बनियान है वही डलवाई है येलो कलर की। और अब तो गर्मी स्टार्ट हो गई है तो आज तो कुछ ज़्यादा ही लग रही थी, तो मैंने सोचा चलो यही पहना दी जाए गोपाल जी को बनियान और पैंटी। और देखिए गोपाल जी का हो गया है श्रृंगार। तो ये देखिए हमारे गोपाल जी कितने सुंदर लग रहे हैं। तो मुझे तो ये येलो कलर वैसे भी गोपाल जी का फेवरेट है और मुझे भी येलो कलर <laughs> बहुत पसंद है, तो मुझे तो बहुत सुंदर लग रहे हैं गोपाल जी। और अब कर ली जाए तुलसी माता की पूजा। तो ये मैंने धूप बत्ती जगाई है। सुबह के टाइम तुलसी माता में मैं धूप बत्ती जगाती हूँ और शाम के टाइम मैं जोत जगाती हूँ माता तुलसी के। तो चलिए चलते हैं तुलसी माता के भी दर्शन करने के लिए। और ये जल मैंने ले लिया है और ये फूल, तो आज एकादशी है तो तुलसी माता की भी पूजा मैंने कर ली है। तो एकादशी वाले दिन अगर तुलसी माता में जल की ज़रूरत होती है तो मैं जल चढ़ा देती हूँ, क्योंकि द्वादशी को तो बिल्कुल नहीं देना होता जल तुलसी माता में, तो इसलिए आज मैंने जल चढ़ा दिया है। जो गोपाल जी का स्नान कराया हुआ जल होता है वो मैं तुलसी माता में ही चढ़ाती हूँ। और ये है इनका चांदी का झुनझुना, जो कि मैंने जन्माष्टमी पे गोपाल जी के लिए बनवाया था। और ये जो लकड़ी का झुनझुना है ये तो मैंने आपको बताया ही था कि मैं मेले से लेके आई थी। तो मंदिर में भी पूजा कर ली है मैंने और जोत तो ये सुबह से जगी रही है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया ही है कि हस्बैंड ने सुबह जोत जगा ली थी। और अब मैं करूँगी भगवत गीता का पाठ, जो कि मेरी एक डेली रूटीन ये भी है, एक अध्याय मैं रोज़ पढ़ती हूँ। कभी होता है अगर सुबह टाइम नहीं मिलता तो मैं शाम को भी पढ़ लेती हूँ। तो मैं पढ़ूँगी एक अध्याय और मुझे लगता है सबको पढ़नी ही चाहिए ज़रूर भगवत गीता।
से प्राप्त हुआ है। तुमको हुआ है, क्योंकि यह ना तो श्रेष्ठ पुरुषों से आचरण किया गया है, ना स्वर्ग को देने वाला है, ना कीर्ति को करने वाला है। इसलिए हे अर्जुन, नपुंसकता को मत प्राप्त हो, यह तेरे योग्य नहीं है। हे परंतप, तुच्छ हृदय की दुर्बलता को त्याग कर युद्ध के लिए खड़ा हो। तब अर्जुन बोले कि हे मधुसूदन, मैं रणभूमि में भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य के प्रति किस प्रकार बाणों से युद्ध करूँगा, क्योंकि हे अरिसूदन, वह दोनों ही पूजनीय हैं। इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को मारकर इस लोक में भिक्षा का अन्न भी भोगना कल्याणकारक समझता हूँ। क्यों?
तो अब है गोपाल जी को भोग लगाने की बारी। तो आज फ्रूट में गोपाल जी को तरबूज का भोग लगाया है और अब मैं लगा रही हूँ गोपाल जी को दूध का भोग। तो दूध अभी गर्म है क्योंकि आज थोड़ा लेट आया दूध, तो इसको मैं पानी में ठंडा कर रही हूँ। तो शक्कर इसमें मैंने डाली है और तुलसी पत्ता, मैं शनिवार को तुलसी पत्ते तोड़ना भूल गई थी और कल था संडे और आज एकादशी है। वैसे तो तोड़ ही लेते हैं एकादशी वाले दिन भी अगर गोपाल जी के लिए ना हो भोग के लिए, पर मैंने सोचा चलो अभी ये पड़े ही हुए हैं तो इसी से भोग लगाते हैं गोपाल जी को। तो अब मैं गोपाल जी से प्रार्थना कर रही हूँ, आओ गोपाल जी भोग लगाओ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को, और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना बिल्कुल मत भूलिए। तो आप सभी को Hare Krishna, Radhe Radhe, thank you for watching.